Good morning students, Maa Ram Murti classes में मैं संजय सैनी आप सभी का स्वागत करता हूं। Students, आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ का सेकंड चैप्टर की Exercise 2.1 करेंगे। इससे पहले हम इसकी Introduction करेंगे, inverse trigonometry function. Inverse trigonometry function. अब Students, इससे पहले मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि अगर मैं इसकी एक्सप्लेनेशन करूंगा इस चैप्टर की तो बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन हो जाएगी, लेकिन जो जो चीज़ें आपको ज़रूरत है वो सारी चीज़ें मैं आपको अपनी वीडियो में बताऊंगा, तो आपने उन पे फोकस करना है। जो चीज़ें, जो फार्मूलाज आपको एक्सरसाइज को करने के लिए चाहिए, इन दोनों एक्सरसाइज को सोल्व करने के लिए चाहिए, वो सब मैं आपको अपनी वीडियो में बताऊंगा। तो Students, inverse trigonometry function से पहले इनवर्स फंक्शन क्या होता है, यानी किसी फंक्शन का इनवर्स कब एग्जिस्ट करता है। Students, सपोज मेरे पास एक फंक्शन है x to y, suppose x है मेरे पास एक सेट है x 1 2 3 4, और y एक सेट है मेरे पास, फंक्शन है मेरे पास f x to y, y है a b c d। इस फंक्शन का इनवर्स कब एग्जिस्ट करेगा? If it is one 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 and onto. अगर ये वन वन रहेगा और ऑन टू रहेगा तब इसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। ये हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा है। किसी भी फंक्शन का इनवर्स कब एग्जिस्ट करता है? जब वो वन वन होगा और ऑन टू होगा। यानी इनवर्स का मतलब है यानी वो सीधा भी फंक्शन है, सीधा मीन्स एक्स टू वाई भी फंक्शन है और वाई टू एक्स भी फंक्शन है। अब फंक्शन होता क्या है मैं आपको थोड़ा सा बता देना, देना चाहता हूँ। वैसे मैंने फर्स्ट चैप्टर में आपको इंट्रोड्यूस करवाया है what is function. Function के लिए Students हमारे पास ये जो डोमेन में एलिमेंट होते हैं, यानी ये एक्स टू वाई फंक्शन है तो एक्स वाले एलिमेंट को बोला जाएगा डोमेन। डोमेन में जितने भी एलिमेंट है उनकी रे यानी को डोमेन, ये वाई वाले एलिमेंट को बोला जाएगा को डोमेन, यानी डोमेन में जितने भी एलिमेंट है उनकी को डोमेन के अंदर एक रिलेशन होनी चाहिए, यूनिक रिलेशन होनी चाहिए, यानी एग्जैक्टली वन रिलेशन होनी चाहिए। यूनिक मीन्स वन, यानी हमारी जो डोमेन में एलिमेंट है उनकी यूनिक इमेज, यानी इमेज भी बोल सकते हैं हम इसको। जैसे वन का ए के साथ रिलेशन है तो वन की ए क्या है इमेज, टू का बी के साथ है, थ्री का सपोज डी के साथ है, फोर का सी के साथ है। अब देखिए जो इस साइड वाले एलिमेंट की इस साइड में यूनिक इमेज है, यानी एक एक के साथ रिलेशन है, तो this रिलेशन, पहले तो ये रिलेशन है कि वन का ए के साथ रिलेशन, टू का बी के साथ, थ्री का डी के साथ, फोर का सी, ये रिलेशन है वन की ए के साथ। अब जितने भी ये डोमेन में एलिमेंट है इनकी वन वन रिलेशन है, कोई भी एक ऐसा एलिमेंट नहीं है जिसकी दो रिलेशन हो, यानी जितने भी डोमेन में एलिमेंट है उनकी यूनिक रिलेशन होनी चाहिए, ना तो एक से ज्यादा और ना ही एक से कम। Then that relation is said to be function. अब देखिए यहाँ पे इस ये रिलेशन क्या है, फंक्शन है, सबकी एक एक इमेज है, ना एक से कम है ना एक से ज्यादा है, तो ये एक्स टू वाई फंक्शन है। अब ये वाई टू एक्स फंक्शन कब होगा, जब ये वन वन होगा और ऑन टू होगा। वन वन का मतलब क्या है Students, वन वन का मतलब डिफरेंट एलिमेंट की डिफरेंट इमेज। कई बार ये ऐसा भी हो सकता है, जैसे सपोज मेरे पास ये है एक दो तीन मेरे पास, और ये है ए बी। अब यहाँ वन की भी ए है, टू की भी ए है, थ्री की बी है। अब देखिए ये एक्स है, ये वाई है, अदर एग्जाम्पल। अब यहाँ पे ये दो की एक इमेज है, इस साइड वाले एलिमेंट की इस साइड में यूनिक इमेज है, यूनिक मीन्स वन ही है, वन की ए है, इसके लिए इसकी एक इमेज है, इस एलिमेंट के लिए भी इसकी एक इमेज है, इसके लिए भी इसकी एक इमेज है, यूनिक इमेज तो है, ये एक्स टू वाई फंक्शन है, लेकिन ये वन वन नहीं है क्योंकि more than one element have same image, दो एलिमेंट की एक इमेज होगी तो ये मैनी वन फंक्शन है। और मैंने कहा है कोई फंक्शन अगर वन वन होगा और ऑन टू होगा तो वो उल्टा भी फंक्शन होगा और सीधा भी, यानी एक्स टू वाई भी फंक्शन होगा और वाई टू एक्स भी। अब देखिए यहाँ पे सबकी अलग अलग की अलग अलग इमेज है, यानी ये वन वन है, one two one means one की वन इमेज है, ऐसा नहीं है कि दो की, की एक इमेज हो, तो ये वन वन है। और ऑन टू के लिए जो हमारे पास को डोमेन में एलिमेंट है, यानी इस साइड में एलिमेंट है, उनका सब सबका रिलेशन होना चाहिए, यानी ये देखिए सबका किसी ना किसी के साथ रिलेशन, इनकी यानी प्री इमेज होनी चाहिए, यानी ए की भी वन है प्री इमेज, बी की सी, सी की और डी, कोई ऐसा एलिमेंट तो नहीं जो खा, खाली बच गया हो, यानी छूट गया हो, जिसकी प्री इमेज ना हो। तो इसमें सभी एलिमेंट उनकी प्री इमेज है, तो ये वन वन भी है और ऑन टू भी है। सो ये इन्वर्टिबल है। इन्वर्टिबल कैसे है Students, अगर मैं इस फंक्शन को उल्टा लिखूं, यानी ये ऐसे वाई लिख दिया और यहाँ लिख दिया एक्स, ये वाई हो गया और ये एक्स। अब ये ए बी सी डी को इधर लिख दिया ए बी सी डी, और ये वन टू थ्री फोर इधर लिख दिया, तो देखिए ये, ये उल्टा भी फंक्शन हो जाएगा। देखिए ए का वन के साथ था, यस, बी का टू के साथ था, यस, सी का फोर के साथ है और डी का थ्री के साथ था। अब देखिए इस साइड में जितने भी एलिमेंट उनकी यूनिक इमेज है, यानी सबकी इमेज है, ना एक से कम है ना एक से ज्यादा। It means ये वाई टू एक्स भी फंक्शन है। अब ये क्यों हुआ, एक्स टू वाई और वाई टू एक्स फंक्शन कब पॉसिबल हुआ, जब ये वन वन था और ऑन टू था। यहाँ पे देखिए मैनी वन फंक्शन है, मैनी वन है और ऑन टू है, many one onto function है, यानी ये वन वन नहीं है, इसका मतलब इसका इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो करके देखते हैं, यानी ये ए बी हमने यहाँ पे लिया, इट इज इन्वर्टिबल, यानी ये वाला फंक्शन तो इन्वर्टिबल है लेकिन ये नहीं है। ए बी और ये वन टू थ्री, ये ए का वन के साथ भी रिलेशन है, टू के साथ भी, बी का तीन के साथ है। उल्टा देखें तो ये वाई है और ये एक्स है। इट मीन्स ये रिलेशन तो है, यानी क्योंकि इसमें एक एलिमेंट की दो इमेज बन गई, और मैंने कहा था कोई रिलेशन फंक्शन कब होगी, जब यूनिक इमेज होगी, यानी एक एलिमेंट की एक ही इमेज होनी चाहिए। अब ए की वन भी इमेज है, ए की टू भी इमेज है। It means this relation is not function, this is not invertible, यानी जो ये वाला फंक्शन है ये इन्वर्टिबल नहीं है, क्योंकि ये सीधा तो फंक्शन है एक्स टू वाई, लेकिन वाई टू एक्स नहीं है। तो this function, this is not function from Y to X, यानी वाई टू एक्स ये फंक्शन नहीं है, यानी वाई टू एक्स को इस तरह से लिखेंगे। So this is not in, this is not invertible, ये इन्वर्टिबल नहीं है और ये इन्वर्टिबल है क्योंकि सबकी अलग अलग इमेज है। अब यहाँ पे देखिए Students, इसका मतलब ये हुआ, यानी अगर मैंने वन एलिमेंट है इसका ए के साथ रिलेशन है, यानी अगर एफ वन है, एफ वन की इमेज कितनी है ए, एफ टू की इमेज है वो भी ए है, यानी दो एलिमेंट का एक के साथ संबंध हो गया। और एफ थ्री की इमेज कितनी है बी। इट मीन्स ये वाला वन वन फंक्शन नहीं है, तो ये इन्वर्टिबल नहीं हुआ। तो हमें यहाँ से क्या पता चला Students, वैसे मैंने फर्स्ट चैप्टर में बताया भी है आपको, आप फर्स्ट चैप्टर की वीडियोस देख सकते हो जब मैंने फंक्शन वाला कंसेप्ट समझाया था कि one one onto function कब होता है और एक एक रिलेशन फंक्शन कब होता है, वो सब आपको देखने की जरूरत है। इसमें मैंने थोड़ा सा आपको Introduction करवाई है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आई होगी। अब मैंने चेक करना है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन, ये चैप्टर है जो हमारे पास वो है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन। क्या ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन का इनवर्स पॉसिबल है? वैसे जनरली बात करें हम Students तो ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन का इनवर्स पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं है पॉसिबल? ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन का इनवर्स पॉसिबल नहीं है जनरली, क्योंकि देखिए Students, अगर मैं साइन तीस डिग्री कहूं, यानी साइन तीस डिग्री कहें अगर हम, वो होता है वन बाय टू, और साइन वन फिफ्टी भी हमारे पास वन बाय टू होता है, साइन साइन हमारे पास one fifty one by two है, और इसी तरह से साइन हमारे पास थ्री नाइन्टी भी वन बाय टू है। यानी ये कहें साइन एक्स जब हमारे पास वन बाय टू है तो एक्स की कितनी वैल्यू पे वन बाय टू है, तो हमने प्लस वन में किया है, x is equal to n pi plus minus plus minus one की पावर एन इंटू वाई, इन वैल्यू पे ये क्या है, वन बाय टू है, यानी वेयर ये एन क्या है students, where n belongs to integer, और ये वाई क्या है, ये प्रिंसिपल वैल्यू, यानी x is equal to n pi plus minus one plus, यहाँ पे प्लस रहेगा Students, प्लस माइनस वन की पावर एन इंटू वाई। जब वाई क्या आएगा Students, जो इसकी प्रिंसिपल वैल्यू है। प्रिंसिपल वैल्यू क्या होती है, यानी जो साइन एक्स है वन बाय टू सबसे पहले कहाँ पे है, साइन है one by two pi by six पे, यानी तीस डिग्री पे, यानी यहाँ पे लिखेंगे पाई बाय सिक्स। अब इसमें एन की वैल्यू वन रखेंगे तो पहली वैल्यू आ जाएगी जिसपे साइन जीरो रखेंगे, एन की वैल्यू जीरो रखो Students, तो ये क्या आ जाएगा, एन की वैल्यू जीरो रखो तो एक्स आ जाएगा हमारे पास, when n is equal to zero रखेंगे तो एक्स आएगा zero pi plus minus one की पावर जीरो, यानी zero pi plus minus one की power zero into pi by six, यानी zero pi into zero into pi zero minus one की पावर जीरो वन, यानी ये पाई बाई सिक्स आ गया, पहली वैल्यू आ गई स्टूडेंट थर्टी डिग्री। इसी तरह से एक्स की वैल्यू वन पुट करेंगे तो ये वन फिफ्टी आ जाएगा, टू पुट करेंगे थ्री नाइनटी, यानी सभी वैल्यू आ रही है जिसपे ये जो साइन फंक्शन है वन बाय टू है, यानी ये तो एक से ज्यादा वैल्यू पे वन बाय टू है, यानी एक से ज्यादा वैल्यू का जो रिलेशन किसके साथ है, वन बाय टू है, टू के साथ है। जैसे यहाँ पे Students वन का और टू का रिलेशन किसके साथ था, वन का भी ए के साथ था, टू का भी ए के साथ था, यानी दो एक से ज्यादा वैल्यू का रिलेशन एक एलिमेंट के साथ हो गया। इसी तरह से यहाँ पे भी देखिए साइन फंक्शन में एक से ज्यादा वैल्यू का, यानी एक से ज्यादा एंगल का रिलेशन हमारा वन बाय टू के साथ हो गया, तीस डिग्री भी, वन फिफ्टी भी, थ्री नाइनटी भी, it means ये वन वन नहीं हुआ। सो साइन एक्स जो फंक्शन है is not one one function, one one function नहीं है, sine x is not one one function. यानी जब हम इसका मैपिंग करेंगे Students, मैपिंग में प्रत्येक जो y की वैल्यू के लिए x की कोई यूनिक वैल्यू नहीं होगी, यानी उल्टी हम अगर हम देखेंगे, जैसे यहाँ पे अगर उल्टा देखा, ये a था, अब इस साइड में जब मैनी मैनी वन हो गया स्टूडेंट फंक्शन, तो यहाँ पे जो y है, y से जो एलिमेंट है उसका यूनिक एलिमेंट के साथ संबंध नहीं रहेगा, यानी उसका एक से ज्यादा एलिमेंट के साथ संबंध हो गया। जब एक से ज्यादा एलिमेंट के साथ उसका रिलेशन हो गया तो then that relation is not function. तो इसी तरह से जब यहाँ पे हम देखेंगे जो साइन है, साइन की जब हम मैपिंग करेंगे तो यानी तीस डिग्री का भी वन बाय टू के साथ होगा, सपोज यहाँ वन बाय टू है, वन फिफ्टी का भी वन बाय टू के साथ है रिलेशन, इसी तरह से थ्री नाइन्टी का भी one by two and so on, बहुत सारी वैल्यूज का वन बाय टू के साथ रिलेशन है। यानी जो ये वन बाय टू जब उल्टा देखेंगे तो इस वन बाय टू का जब उल्टा फंक्शन देखेंगे, यानी ये साइन तो फंक्शन है, साइन एक्स तो हमारे पास फंक्शन है, क्योंकि क्योंकि साइन एक्स की प्रत्येक वैल्यू के लिए एक यूनिक वैल्यू तो आएगी, यानी तीस के लिए भी एक एक वैल्यू है, एक सौ पचास के लिए। लेकिन जब उल्टा देखेंगे तो वन बाय टू की, जो वन बाय टू है उल्टा देखेंगे अगर इसको, वन बाय टू की रिलेशन थर्टी डिग्री के साथ भी आ जाएगी, वन फिफ्टी के साथ भी आ जाएगी, जब उल्टा देखेंगे थ्री नाइन्टी के साथ भी आ जाएगी। It means इसका मतलब ये हुआ, ये सीधा तो फंक्शन है लेकिन उल्टा फंक्शन नहीं है। तो ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन जो है वो हमारे पास उनका इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता, लेकिन इसका इनवर्स एग्जिस्ट करने के लिए हम हमें इसकी डोमेन के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं, यानी कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं। रिस्ट्रिक्शन क्या होगी Students, यानी एक ऐसा इंटरवल ढूंढेंगे जहां पे इसकी जो वैल्यू है वो बार बार रिपीट ना हो, यानी सबकी यूनिक वैल्यू हो। जैसे सपोज हमें पता है Students जो साइन एक्स है, साइन एक्स जब एक्स की कोई भी वैल्यू रखेंगे हम तो इसकी जो रेंज रहेगी, यानी साइन एक्स की जो रेंज रहेगी, रेंज क्या रहेगी, यानी जो हमारे पास sine thirty degree, sine forty five, sine sixty जो भी रखेंगे तो रेंज हमारे पास माइनस वन आएगी और वन, यानी माइनस वन से कम नहीं हो सकती और वन से ज़्यादा नहीं हो सकती। वो डोमेन निकालेंगे जिस डोमेन में ये वैल्यू सब सभी जो डोमेन के एलिमेंट है उनकी यूनिक वैल्यू आएगी, किसी की भी दोबारा रिपीट नहीं होगी वैल्यू। तो उसके लिए Students मैं आपको इसका ग्राफ समझा रहा हूं। अब देखिए Students, हम इसके लिए डोमेन पे रिस्ट्रिक्शन कैसे लगाएंगे जब ये इसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, जब ये वन वन और ऑन टू कैसे होगा साइन एक्स फंक्शन। देखिए मैंने ये टेबल बनाई है, एक्स एक्स की वैल्यू मैंने जीरो, पाई बाय सिक्स, तीस, साठ, नब्बे, एक सौ बीस, एक सौ पचास लिया। इसी तरह माइनस तीस, माइनस साठ, माइनस नब्बे, माइनस एक सौ बीस, माइनस एक सौ पचास। साइन जीरो कितना होता है Students, sine zero zero, sine तीस one by two point five, ये root three by point eight, ये नब्बे वन, फिर root three by two point eight, one by two point five. इसी तरह से नेगेटिव में साइन माइनस तीस minus one by two point five, minus point eight, ये माइनस वन, यहाँ पे लिख दिया माइनस वन। अब इसके बाद फिर दोबारा से, अब देखिए Students यहाँ पे रिपीट कहाँ से स्टार्ट हुई है वैल्यू। अगर मैं इस डोमेन के अंदर देखूं, जो ये इतनी वाली डोमेन है माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, यानी इस वाली डोमेन में अगर मैं वैल्यू को चेक करूं Students तो ये माइनस वन है, ये minus point eight, minus point five, कोई भी वैल्यू रिपीट नहीं, ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है। यानी इसके बाद अगर मैं देखूं तो पॉइंट एट दोबारा आ गए, देखिए, फिर पॉइंट फाइव दोबारा आ गया, फिर यानी इसके बाद रिपीट होना स्टार्ट होगी। इसी तरह से इस साइड में भी ये देखिए यहाँ से इसके बाद रिपीट होना स्टार्ट होगी। अब मैं अगर इस इसको ग्राफिकली प्लॉट करूं तो कैसा बनेगा हमारे पास ग्राफ, यानी x की वैल्यू जीरो है तो जीरो, साइन एक्स का ग्राफ, x की वैल्यू पाई बाय सिक्स यानी पाई बाय तीस, ये पाई बाय टू है, पाई बाय सिक्स यहाँ है, तो ये आएगा पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव कहाँ से होगा, यहाँ से होगा Students. फिर x की वैल्यू पाई बाय थ्री है तो पॉइंट एट पॉइंट एट यहाँ से होगा, और x value pi by two है तो ये वन, तो इस तरह से आ रही है ये कर्व। फिर उसके बाद यहाँ पे फिर आगे फिर कम होना स्टार्ट होगी, टू पाई बाय थ्री है तो पॉइंट एट, तो टू पाई बाय थ्री यहाँ पे है Students, यानी पाई बाय ये एक सौ बीस डिग्री यहाँ से होगा, ये नब्बे है एक सौ बीस, तो पाई बाय एट अगेन यहाँ पे आ गया, फिर फिर वन बाय टू होगी यहाँ पे आ गया, फिर वो जीरो हो जाएगी आगे जो वैल्यू है। तो it means वो ग्राफ हमारे पास जो साइन एक्स का ग्राफ है वो इस तरह से चल रहा है, और इसी तरह से फिर आगे फिर वो नीचे जाएगा, नीचे इस तरह से जाएगा ये Students, फिर ये ऐसे जाएगा। तो हमारे पास साइन एक्स की कर्व ये इस तरह से बढ़े। इसी तरह से नेगेटिव साइड में चले तो अगेन ये माइनस का पॉइंट एट, जब माइनस का पाई बाय सिक्स है, माइनस का पाई बाय सिक्स माइनस का पॉइंट फाइव, यानी यहाँ पे पॉइंट आएगा। अब अगर मैं माइनस पाई बाय थ्री लूँ, माइनस पाई बाय थ्री यहाँ पे होगा, माइनस का साठ, ये माइनस का नब्बे है, माइनस का साठ यहाँ से होगा, तो ये पॉइंट एट है, पॉइंट एट यहाँ से होगा Students. और अगर मैं माइनस नब्बे लूँ तो ये आएगा माइनस वन, माइनस वन के सामने ये आ गई। इसी तरह से माइनस का एक सौ बीस लूँ, माइनस का पॉइंट एट, तो माइनस का एक सौ बीस यहाँ पे होगा, माइनस का पॉइंट एट ये रहा। इसी तरह से minus five pi by six लूँ तो ये आएगा माइनस का पॉइंट फाइव, माइनस का पॉइंट फाइव इसके सामने पॉइंट फाइव ये रहा, माइनस का एक सौ पचास यहाँ से होगा, और माइनस का एक सौ अस्सी लेंगे तो वो जीरो आ जाएगी Students. फिर अगर फिर दोबारा से हम इसको प्लॉट करेंगे ये इस तरह से ग्राफ चलेगा, तो इसी तरह से यहाँ पे ऐसे चलेगा Students ग्राफ। तो हमारे पास साइन एक्स की कर्व ये आई है Students. अब देखिए जो ये वाला इंटरवल है, यानी ये क्या है माइनस पाई बाय टू और ये क्या है पाई बाय टू, इस वाले इंटरवल में हम देख रहे हैं जो साइन एक्स की कोई भी वैल्यू रिपीट नहीं हो रही है। साइन एक्स की अगर हम यहाँ से पैरेलल लाइन ड्रॉ करें तो कोई भी वैल्यू रिपीट नहीं होगी इस, इस इंटरवल में। ये देखिए, यानी माइनस पाई बाय नहीं रिपीट हो रही है, it means इस इंटरवल के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा दी हमने, यानी ये इम्पोज कर लिया हमने इस, इस वैल्यू को यहाँ तक, यानी इस माइनस पाई बाय टू, ये है हमारे पास माइनस पाई बाय टू और ये है पाई बाय टू, यानी इस वैल्यू के बीच में देखिए कोई भी वैल्यू रिपीट नहीं हो रही है। उसके बाद यहाँ रिपीट होनी स्टार्ट हुई, इसके बाद नीचे आनी स्टार्ट हुई, यानी इसके सामने सेम वैल्यू आने लग रही है। तो मीन्स इतने वैल्यू में माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में जो ये फंक्शन है वो क्या है, वन वन भी है और ऑन टू भी है, यानी सब डिफरेंट एलिमेंट की डिफरेंट क्या है इमेज है, यानी पाई बाय सिक्स की भी डिफरेंट है, इसकी भी डिफरेंट है, सबकी डिफरेंट इमेज आ रही है। यानी पाई बाय सिक्स का रिलेशन किसके साथ है, जीरो का जीरो के साथ है, पाई बाय सिक्स का पॉइंट फाइव के साथ है, देखिए पाई बाय थ्री का पॉइंट एट पॉइंट, यानी सबका अलग अलग के साथ रिलेशन है। It means इतनी डोमेन में ये फंक्शन क्या है, वन वन भी है और ऑन टू भी है। यानी फिर हम ये कह सकते हैं जो साइन एक्स है इसकी डोमेन क्या रहेगी, इसको इन्वर्टिबल बनाने के लिए डोमेन रहेगी माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू। और हमें ये भी पता है Students, जो अगेन वैल्यू हमारे पास रिपीट हो रही है, यानी रेंज क्या आ रही है साइन एक्स की हमारे पास, यहाँ पे रेंज आ रही है हमारे पास माइनस वन से वन के बीच में रहेगी जो रेंज। तो स्टूडेंट साइन एक्स की डोमेन, इस डोमेन के अंदर जो साइन एक्स फंक्शन है वो वन वन भी है और ऑन टू भी है। सो इस डोमेन के अंदर, इस डोमेन के अंदर so it is one one and onto. तो यहाँ पे इसका साइन एक्स का जो है इनवर्स एग्जिस्ट करता है। अब इनवर्स को कैसे लिखा जाता है स्टूडेंट साइन एक्स के इनवर्स को? सपोज हमारे पास रिटर्न लिखने का वे क्या है Students, हमारे पास ये वे है हमारे पास, जैसे साइन वाई हमारे को एक्स, हमें ये इक्वेशन दे रखी है, इसका मतलब ये है कि sine of y is equal to x, यानी साइन का यहाँ पे क्या एंगल ले ताकि वो एक्स के इक्वल आए। तो इसको हम इनवर्स वे में किस तरह से लिखेंगे students, y is equal to sine inverse, ये साइन की power minus one in x, इसको इनवर्स वे में हम इस तरह से लिख सकते हैं Students. ये देखिए sine y is equal to x है तो y is equal to sine inverse x, इसको पढ़ा जाएगा स्टूडेंट्स साइन इनवर्स, साइन इस तरह साइन इनवर्स एक्स, यानी साइन इनवर्स एक्स, इस तरह से इसको रीड किया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट, साइन वाई अगर हमारे पास एक्स के इक्वल है तो साइन वाई अगर हमारे पास एक्स के इक्वल है, ये वन होगी, तो y हमने क्या देखा कि साइन इनवर्स एक्स है, ये टू होगी। अब अगर मैं y की वैल्यू साइन इनवर्स एक्स यहाँ पे रखूं तो साइन ऐसे कैसे, और y की वैल्यू साइन इनवर्स एक्स यहाँ रखूं तो ये क्या आएगा हमारे पास, ये आएगा x, ये थर्ड। और अगर मैं यहाँ पे Students ये y है हमारे पास, यहाँ सेकंड में y है ये, और साइन इनवर्स x की जगह साइन y रखूं यहाँ पे सेकंड में, y is equal to sine inverse x है तो x की वैल्यू साइन y रखूं तो साइन इनवर्स साइन y, तो ये देखिए यानी sine inverse of sine y किसके इक्वल आएगा, y के, और sine inverse of sine x आएगा x equal. It mean sine और साइन इनवर्स एक दूसरे को क्या कर देते हैं, कैंसिल आउट कर देते हैं। तो यहां से हमें ये चीज भी पता चली। अब Students अब हमें इसका इनवर्स करना है यहाँ पे, यानी ये फंक्शन इसका इतनी डोमेन के अंदर इस साइन फंक्शन का इनवर्स एग्जिस्ट करता है। तो इनवर्स करना कैसे है Students, हमें क्या करना है, ये एक्स एक्सिस थी पहले और ये वाई थी। अब इनवर्स का मतलब क्या है, जो डोमेन है वो रेंज बन जाएगी, रेंज डोमेन बन जाएगी। यानी हमारे पास इसका इनवर्स करना है तो हम क्या करेंगे Students, हम मिरर इमेज लेंगे यहाँ से। मिरर इमेज मीन्स यहाँ से एक हमने लाइन ड्रॉ करी इस तरह से। ये सपोज करो क्या है, शीशा है, जब आप शीशे में फेस देखते हो तो आपकी मिरर इमेज दिखती है। यानी हमने क्या करना है, मिरर इमेज लेनी है।
और और इनवर्स का मतलब यह है एक्स एक्सिस को वाई एक्सिस बनाएंगे और वाई एक्सिस को एक्स एक्सिस बनाएंगे। यानी अगर ये एक्स टू वाई फंक्शन है तो वाई टू एक्स बनाना है, यानी मुझे एक्स एक्सिस को वाई में कन्वर्ट करना है और वाई को किस में करना है, एक्स में। तो मैं इसको इस तरह से घुमाऊंगा Students, इस तरह से। तो या फिर इसको इस तरह देखिए ये, या इसको ऊपर करेंगे जब हम लोग, तो ये हमारे पास किस तरह से बनेगा, ये हमारे पास इस तरह से, इस तरह की शेप आ जाएगी Students. ये देखिए मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ, हमारे पास ये इस तरह की शेप आ जाएगी Students. चाहो तो आप भी ट्राई कर सकते हो, इसको मिरर इमेज बोल सकते हैं हम लोग। अब ये देखिए, ये ये था हमारे पास यहाँ पे, ये देखिए जब यहाँ से इसको यहाँ पे मिरर लगा दें तो क्या होगा Students, यहाँ पे मैंने एक मिरर लिया तो ये जो ये पार्ट है ये ऐसे हो जाएगा, मिरर में दिखेगा, और ये ऐसे इस तरह से दिखेगा। तो ये देखिए Students, ये इस तरह की शेप आएगी। तो यहाँ पे जो ये वैल्यू थी, ये देखिए यहाँ तक, ये क्या थी, पाई बाय टू, यानी हमें उल्टी लेनी है, ये वाई एक्सिस पे लेनी पड़ेगी अब ये वैल्यू, यानी ये है हमारे पास एक्स एक्सिस और ये बन जाएगी वाई एक्सिस। तब हमारे पास यानी ये इन्वर्टिबल फंक्शन बन गया ना Students. तो चाहे अब देखिए यहाँ पे ये क्या थे, पाई बाय टू थी, तो ये है पाई बाय टू और ये है पाई, और ये क्या थी Students, इसके सामने ये वाली, ये थी माइनस पाई बाय टू। ये देखिए ये जो ये ये चीज़ है, ये चीज़ यहाँ पे ये आई है Students. जब इसको एक्स एक्सिस को वाई बनाएंगे, देखिए Students इसको किस तरह से पलटेंगे, इसको ऐसे पलटेंगे और देखो ऐसे पलटेंगे तो हमें वाई को इस साइड में लेके आना है, तो अभी हमारे पास ये ऐसे आएगा, यानी ये वाई इधर आ जाएगा और एक्स इधर। जब इसको इस तरह से करें, फिर मुझे इस तरह से पलटना है। जब मैं इस तरह से पलटूंगा, देखिए इसको इस तरह से पलटोगे, जब इस तरह से पलटोगे तो ये कर्व ऐसे घूम जाएगी, ये देखिए जैसे ये घूमी है, ये ऐसे घूम जाएगी Students. तो हमारे पास ये था, आ, हमारे पास इतना इतना थे पाई बाय टू, और ये क्या था माइनस पाई बाय टू। तो यहाँ पे जो वैल्यू है ये है हमारे पास माइनस पाई बाय टू, और ये है हमारे पास माइनस पाई, और इसी तरह से ये है पाई। अब Students ये वाला पोर्शन है, जो ये वाला पोर्शन, ये क्या है हमारे पास इसका इनवर्स, यानी साइन का ये क्या है इनवर्स। अब आप लोग ये भी सोच रहे होंगे Students, यहाँ से एक चीज और आपके जहन में आई होगी, तो इस पोर्शन पे भी ये देखिए, इस पोर्शन पे भी, इस पोर्शन पे कौन सा हमारी वैल्यू चेंज हो रही है, इसमें भी सब लगातार घट रही है ये, ये देखिए यहाँ तक। तो हम ये पोर्शन भी तो ले सकते हैं पाई बाय टू से थ्री पाई बाय टू, इसकी डोमेन, यानी ये भी तो ले सकते हैं पाई बाय टू से थ्री पाई बाय टू।
ये भी ले सकते हैं Students. इसी तरह से आगे थ्री पाई बाय टू से आगे जो आएगा वो भी ले सकते हैं, और इसी तरह से इस साइड में भी हम ले सकते हैं minus three pi by two से। अब यहाँ पे भी चेंज नहीं हो रही है, देखिए value minus three pi by two से माइनस पाई बाय टू भी ले सकते हैं। लेकिन इंटरनेशनली हमें इस चीज को पाई माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू को एक्सेप्ट किया गया है, तो इस माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू की वैल्यू को हमने इसकी डोमेन एज्यूम किया है, किसकी, साइन एक्स की। इंटरनेशनली हमें ये जो वैल्यू है इसको एक्सेप्ट किया, तो इस वैल्यू को हम कहेंगे प्रिंसिपल वैल्यू। वैसे ले हम ये भी सकते हैं पाई बाय टू से थ्री पाई बाय टू, लेकिन हमने लेनी नहीं है क्योंकि ये इंटरनेशनली एक्सेप्टेड नहीं है Students. इसी तरह से ये भी इंटरनेशनली एक्सेप्टेड नहीं है, तो हमें इंटरनेशनली एक्सेप्टेड क्या है, माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू। तो इस तरह से जो साइन इनवर्स एक्स है, अब ये साइन इनवर्स एक्स की क्या है Students, ये साइन इनवर्स एक्स का क्या है, ये हमारे पास ग्राफ है, यानी और इसकी फिर साइन इनवर्स एक्स का अगर ग्राफ है ये, तो साइन इनवर्स एक्स की जो डोमेन आएगी वो क्या आएगी, डोमेन क्या है जो पुट करेंगे हम। अब जो साइन की डोमेन थी वो क्या बन जाएगी, रेंज, और रेंज क्या बन जाएगी, डोमेन, क्योंकि हमारे पास इनवर्स का मतलब क्या उल्टा होता है। यहाँ पे वन और ये रहेगी हमारे पास माइनस वन, और ये हमेशा देखते जाओगे आप तो ये माइनस वन और वन के बीच में ही रहेगी ये सभी वैल्यू। यहाँ पे भी करो ये माइनस वन है और आगे जाकर के ये वन, इससे ज़्यादा नहीं, आगे नहीं बढ़ेगी। तो यानी जो साइन की जो इनवर्स एक्स है उसकी डोमेन रहेगी माइनस वन कोमा वन, और रेंज रहेगी Students, रेंज रहेगी हमारे पास, रेंज आएगी Students हमारे पास क्या है, रेंज कितनी आई थी, minus pi by two to pi by two. अब Students मैं सभी ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन का करके नहीं दिखाऊंगा, क्यों नहीं दिखाऊंगा, क्योंकि इतना ही टाइम सभी में लगेगा। तो जो आपको मेन चीज ध्यान रखनी है तो उसकी ये डोमेन और रेंज ध्यान रखनी है। मैं सभी ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन की डोमेन और रेंज आपके लिए लिखने जा रहा हूं। इसी तरह से जब कोस इनवर्स एक्स का हम देखेंगे डोमेन, इस चैप्टर में सिर्फ हमें यही चीज पता होनी चाहिए कि ये डोमेन और रेंज का क्या चक्कर है। अब रेंज हमारे पास माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू ही रहेगी और इसका हमारे पास इन क्वेश्चन को सॉल्व करने में मेन रोल रहेगा। तो इसलिए Students यानी साइन एक्स फंक्शन हमारे पास इन्वर्टिबल नहीं था, तो हमें उसको इन्वर्टिबल बनाने के लिए उसके ऊपर सर्टेन कंडीशन लगाई, यानी उसकी डोमेन को लिमिटेड कर दिया, यानी रिस्ट्रिक्ट कर दिया। तो रिस्ट्रिक्ट करने के बाद जो साइन फंक्शन था वो इन्वर्टिबल हो गया। वैसे अगर जनरली पूरे होल वैल्यू पे देखें तो साइन जो फंक्शन है वो इन्वर्टिबल नहीं है, लेकिन इसकी एक विशेष डोमेन पे ये क्या रहेगा, इन्वर्टिबल रहेगा। इसी तरह से कोस इनवर्स एक्स की जो भी ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू है, कम से कम वैल्यू माइनस वन है और ज़्यादा से ज़्यादा वन। तो और यहाँ पे इसकी भी जो जब हम कोस एक्स वाला फंक्शन देखेंगे Students, हमारे पास मैथ्स में ये सारे इन सब के हमारे को ग्राफ भी दे रखे हैं, ये साइन एक्स का, ये साइन इनवर्स एक्स का, इसी तरह से ये कोस एक्स का है, ये कोस इनवर्स एक्स का है। अब जब कोस एक्स का देखें Students हम ग्राफ, तो ये कहाँ से कहाँ तक वेरी नहीं कर रहा है। देखिए यहाँ से लेज यहाँ तक जो इसकी वैल्यू है वो लगातार घट रही है, कोई भी रिपीट नहीं हो रही है। लेकिन जैसे ही मैंने आगे बढ़ाना स्टार्ट किया, जीरो से ये पाई है Students, ये पाई बाय टू है, जीरो से पाई तक की जो ये वैल्यू है लगातार डिक्रीज हो रही है और सब सभी पॉइंट्स पे ये डिफरेंट वैल्यू है, यानी यूनिक वैल्यू है। लेकिन जैसे ही मैंने आगे बढ़ाना स्टार्ट, फिर फिर दोबारा से वो वही वैल्यू आने स्टार्ट होगी। देखिए यहाँ पे थ्री पाई बाय टू पे जो वैल्यू है वही थ्री पाई बाय टू पे है। It means इसके बाद ये ग्राफ रिपीट होना स्टार्ट हो गया, यानी ये यूनिक नहीं रहा इसके बाद। यानी यूनिक कहाँ कहाँ तक है, जीरो से पाई तक ये यूनिक वैल्यू है, यानी जीरो से पाई इसकी क्या रहेगी हमारे पास, फिर इसकी डोमेन रहेगी। यानी इसकी जो डोमेन पे रिस्ट्रिक्शन लगी है वो कहाँ से कहाँ तक लगी है, जीरो से पाई। और इसको हमने प्रिंसिपली वैल्यू एक्सेप्ट किया है Students. वैसे तो हम देखें कि मैं यहाँ पे माइनस पाई से जीरो तक भी, माइनस पाई से जीरो तक भी ये वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, सबकी अलग अलग है। हम ये भी डोमेन ले सकते हैं, लेकिन जो इंटरनेशनली हमें एक्सेप्टेड डोमेन है वो कौन सी है, जीरो से पाई। तो इसलिए कोस एक्स की जो डोमेन रहेगी वो जीरो से पाई, लेकिन कोस इनवर्स एक्स की जो डोमेन बनेगी, क्योंकि कोस एक्स की भी जो ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू है वो वन है, कम से कम माइनस वन। तो इसी तरह से देखिए, जब मैंने इसको ग्राफ में मैंने इसकी इमेज ली, जब मैंने इसका ग्राफ एक्स एक्सिस को वाई बनाया और वाई को एक्स बनाया, यानी इसको वैसे ही पलटा, तो ये इसका ग्राफ इस तरह से हो जाएगा इसके इनवर्स का। तो ये माइनस वन से वन तो हो जाएगी हमारे पास डोमेन, और रेंज क्या रहेगी हमारे पास, रेंज हमारे पास जीरो से पाई रहेगी, ये जीरो से पाई तक ही है वैल्यू। तो रेंज हमारे पास रहेगी जीरो से पाई। सिर्फ आपको ये चीज ध्यान से देखनी है और इसी को ध्यान रखना है, इसी को आपको याद, यही चीज आपको याद होनी चाहिए। इसी तरह स्टूडेंट टेन इनवर्स एक्स है, आप बुक में से देख सकते हो Students, टेन इनवर्स एक्स का, टेन एक्स का ये फंक्शन, टेन एक्स जो फंक्शन है उसका ग्राफ ये है। ये देखिए यहाँ पे ये पाई बाय टू पे नो डिफाइन है और माइनस पाई बाय टू पे नो डिफाइन है, और इस दौरान इसकी जो वैल्यू है वो कहीं पे रिपीट नहीं हो रही है। उसके बाद ये दोबारा रिपीट होनी स्टार्ट होगी पाई बाय टू के बाद। It means minus pi by two से पाई बाय टू। अब पाई बाय टू पे नो डिफाइन है Students, ये इनफाइनाइट है, और माइनस पाई बाय टू, तो माइनस पाई बाय टू और पाई बाय टू का ओपन इंटरवल है, यानी ना तो माइनस पाई बाय टू पे डिफाइन है ना ही पाई बाय टू पे, इसलिए माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू क्या है, इसकी डोमेन है। अब जब इसको हम इनवर्स की, इसकी इनवर्स टेन इनवर्स एक्स की अब जब हम ग्राफ लेंगे Students तो वो इस तरह का बनेगा कुछ।
तो हम हमने जो ये डोमेन थी वो इसकी यहाँ पे बना दी, यानी जो ये इसकी टेन एक्स की डोमेन थी वो टेन इनवर्स एक्स की क्या बन गई, रेंज बन गई, यानी रेंज क्या बनी माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू। और इसके ये देखिए आप देख रहे हो सभी रियल नंबर आ रहे हैं ना रेंज में। इसकी जो टेंजेंट एक्स है, जब मैंने टेंजेंट एक्स का ग्राफ ड्रॉ किया तो वन भी आ रही है, two B, three B, four B, five B, six B, ये जो वाई की वैल्यू बढ़ रही है लगातार, यानी सभी रियल नंबर आ रहे हैं, नेगेटिव में भी लगातार नीचे की ओर जा रही है, यानी इसमें सभी रियल नंबर आ रहे हैं वाई के, यानी रेंज तो हमारे पास सभी रियल नंबर है, लेकिन domain minus pi by two से पाई बाय टू। लेकिन जब इनवर्स की करेंगे तो हमारे पास डोमेन तो बन जाएगी हमारे पास क्या, सभी रियल नंबर, और रेंज क्या रहेगी हमारे पास माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू का ओपन इंटरवल। तो रेंज हमारा डोमेन रहेगी हमारे पास सभी रियल नंबर, और रेंज आ जाएगी हमारे पास माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू का open interval. Open interval means ये दोनों नहीं है, क्योंकि इन दोनों पे अब आप देखिए स्टूडेंट टेंजेंट 90 इन्फिनिटी होता है, टेंजेंट 90 की वैल्यू इन्फिनिटी और टेन माइनस नाइन्टी की वैल्यू भी इन्फिनिटी, तो इन्फिनिटी क्या होता है, not define. अब स्टूडेंट्स आपको एक चीज और बताता हूँ कि सिंपल से मैं आपको ध्यान रखने के लिए बताता हूँ कि टेंजेंट 90 क्या है, not define, tan minus ninety भी not define है। और टेंजेंट की जब आप टेबल देखोगे, आप टेबल चेक करोगे तो आप जीरो से नब्बे के बीच में सभी रियल नंबर आ जाएंगे पॉजिटिव वाले, और जीरो से माइनस नब्बे के बीच में तो वो भी हमारे पास नेगेटिव सभी रियल नंबर आ जाएंगे। तो यानी अगर टेंजेंट की डोमेन करें, लेकिन इनवर्स की क्या हो जाएगी, उल्टे हो जाएगी, जो डोमेन थी वो रेंज बन जाएगी, रेंज क्या हो जाएगी डोमेन, यानी टेंजेंट इनवर्स एक्स की डोमेन क्या रियल नंबर, रेंज क्या आएगी माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, हमने ग्राफ में भी चेक किया। इसी तरह से कोट इनवर्स एक्स की जो डोमेन रहेगी स्टूडेंट्स वो रहेगी रियल नंबर, और रेंज क्या आ जाएगी स्टूडेंट्स जीरो से पाई का ओपन इंटरवल। आपको मैं कोट इनवर्स एक्स का ग्राफ भी चेक करवा रहा हूं स्टूडेंट्स। ये कोट इनवर्स एक्स है स्टूडेंट्स, ये देखिए ये रहा कोट एक्स का ग्राफ, तो ये है, ये देखिए ये जीरो पे और जीरो से, ये देखिए जीरो से पाई के बीच में स्टूडेंट्स जीरो पे नोट डिफाइन है और पाई पे नोट डिफाइन है, और जीरो से पाई के बीच में ये वैल्यू रिपीट भी नहीं हो रही है। और जब इसको मैं इसके इनवर्स का ग्राफ करूंगा तो वो इस तरह से आएगा कुछ, जब इसको इस तरह से पलटेंगे तो वो इस तरह से आएगा स्टूडेंट्स। जब इस तरह से आएगा यानी जो डोमेन एक्स एक्सिस पे डोमेन ली जाती है तो डोमेन क्या आएगी हमारे पास, एक्स एक्सिस डोमेन होती है, तो डोमेन हमारे पास आएगी, यानी जो इसकी वैल्यू आई थी, वैल्यू क्या आएगी इसकी, सभी रियल नंबर आएगी स्टूडेंट्स। तो डोमेन हमारे पास क्या आएगी रियल नंबर, और रेंज रहेगी जो हमारे पास जीरो से पाई रहेगी, जीरो से पाई, लेकिन पाई पे भी ये नोट डिफाइन है और जीरो पे, तो जीरो और पाई को नहीं लेना है, तो जीरो से पाई का ओपन इंटरवल। अब बात करते हैं स्टूडेंट्स हम कोसिकेंट इनवर्स एक्स की।
कोसिकेंट इनवर्स एक्स की जो डोमेन रहेगी, क्योंकि कोसिकेंट एक्स साइन एक्स का क्या है, रेसिप्रोकल है, तो डोमेन रहेगी हमारे पास। जब हम कोसिकेंट इनवर्स एक्स का ग्राफ ड्रॉ देखेंगे Students, जब आप कोसिकेंट एक्स का ग्राफ ड्रॉ करोगे टेबल बना के, वो कुछ इस तरह का ग्राफ आएगा। तो इस तरह के ग्राफ में आप देखिए, जो यहाँ से ले यहाँ तक, यानी जीरो से पाई बाय टू तक, और इसी तरह से ये नीचे जा रहा है यहाँ से, यानी माइनस पाई बाय टू से जीरो तक, यानी इतने में नीचे जा रहा है और इतने में ऊपर जा रहा है, यानी माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में जो ये ऊपर जा रहा है और नीचे आ रहा है, लेकिन जीरो पे नोट डिफाइन आ रही है, ये जीरो पे ऊपर जा रहा है, यानी जीरो पे इस लाइन को टच नहीं कर रहा है और ये नीचे जा रहा है, इन्फिनिटी तो को अप्रोच कर रही है, देखिए नीचे की ओर जा रहा है, यानी माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में रहेगी इसकी डोमेन, क्योंकि यहाँ पे सभी की यूनिक वैल्यू है, लेकिन जीरो पे डिफाइन नहीं है तो जीरो को हम छोड़ देंगे। अब जब इसका, यानी मैंने आपको बताया Students, यानी कोसिकेंट इनवर्स एक्स है, इस कोसिकेंट एक्स है जो इसकी डोमेन क्या रहेगी कोसिकेंट एक्स की, यानी माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, किसको छोड़ करके जीरो, क्योंकि जीरो पे नो डिफाइन है। और वैसे भी students minus pi by two और पाई बाय टू पे तो डिफाइन है, लेकिन देखिए माइनस पाई बाय टू पे तो ये जी, ये यहाँ पे आया पॉइंट, और पाई बाय टू पे यानी pi by two minus pi by two पे वन आया है और पाई बाय टू पे भी वन आया है, यानी minus pi by two pi by two पे डिफाइन है, तो इसलिए इसको क्लोज कर दिया, यानी माइनस पाई बाय टू पे डिफाइन है, पाई बाय ये जीरो पे डिफाइन नहीं है, तो ये कोसिकेंट इनवर्स एक्स ही है। और रेंज जो आई है Students हमारे पास यहाँ पे, रेंज क्या आ रही है, वन वन आ रही है या वन से ज्यादा आ रही है, यानी वन से कम वाली नहीं है ना रेंज, और इसमें भी माइनस वन से कम वाली नहीं है, ज्यादा वाली नहीं है, क्योंकि माइनस वन से ज्यादा है ना इस ऊपर की ओर। ये देखिए जो रेंज आई है कोसिकेंट एक्स की, ये माइनस वन से ज्यादा है ऊपर वैल्यू, यानी माइनस वन और वन के बीच की वैल्यू नहीं आ रही है, यानी माइनस वन और वन के बीच की वैल्यू नहीं आ रही, बाकी सभी रियल नंबर आ रही है इसको छोड़ करके। अब जब इसका इन्वर्स करेंगे Students, तो इन्वर्स में सेम रहेगा, ये रहेगा इन्वर्स इसका, तो इन्वर्स में जो डोमेन है वो क्या रहेगी Students हमारे पास, यानी माइनस वन और वन से यहाँ पे देख, यहाँ पे क्या है Students, ये है वन और यहाँ पे क्या है माइनस वन, यानी माइनस वन से और वन से बड़ी और माइनस वन से छोटी, यानी सभी रियल नंबर है माइनस वन से छोटे और वन से बड़े, तो सभी रियल नंबर है, किसको छोड़ के माइनस वन और वन के ओपन, ये माइनस वन और वन के बीच की वैल्यू नहीं है तो ओपन ब्रैकेट को ले लेंगे। और रेंज क्या रहेगी Students, ये रेंज बन जाएगी जो डोमेन थी कोसिकेंट एक्स की, ये रेंज बन जाएगी। रेंज क्या है, पाई बाय टू से माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू का क्लोज इंटरवल, और किसको छोड़ करके, जीरो को छोड़ करके। वैसे भी कोसिकेंट जीरो क्या होता है Students, कोसिकेंट जीरो इन्फिनिटी, इन्फिनिटी का उल्टा हम नहीं कर सकते क्योंकि कोसिकेंट इनवर्स करना है ना, तो कोसिकेंट जीरो Students हमारे पास होता है cosecant zero sine one upon sine zero और sine zero one upon sine zero की वैल्यू जीरो, यानी ये समथिंग अपॉन जीरो आता है, यानी कोसिकेंट जीरो पे डिफाइन नहीं है तो इसका इनवर्स भी हमारे पास क्या रहेगा, डिफाइन नहीं रहेगा। तो इस तरह से स्टूडेंट कोसिकेंट इनवर्स एक्स की जो हमारे पास डोमेन है रियल नंबर और रेंज ये रहेगी। इसी तरह सीकेंट इनवर्स एक्स की जो डोमेन है स्टूडेंट, सीकेंट इनवर्स एक्स, आपने सिर्फ इस टेबल को ध्यान से देखना है Students, बाकी आपके लिए कुछ ज़्यादा महत्व नहीं रखता, लेकिन आपको इसकी रेंज और डोमेन का पता होना चाहिए, मैंने आपको बता भी दिया है। सीकेंट इनवर्स एक्स है Students, इसी तरह से सीकेंट इनवर्स एक्स की जो डोमेन है वो क्या रहेगी, वो रहेगी सेम रियल नंबर रहेगी, उसमें भी माइनस वन और वन नहीं आएगा, और रेंज जो रहेगी जीरो से पाई रहेगी और पाई बाय टू को छोड़ करके, क्योंकि student secant pi by two cos pi by two क्या होता है जीरो, और जीरो को उल्टा हम नहीं कर सकते तो नो डिफाइन आ जाएगा, इसलिए सीकेंट इनवर्स की जो सीकेंट इनवर्स एक्स में भी हम पाई बाय टू को छोड़ देंगे, यानी पाई बाय टू को छोड़ देंगे, जीरो से पाई लेंगे हम। सिंपल से मैं आपको स्टूडेंट इन डोमेन और रेंज को याद रखने का वे बता रहा हूँ। आपने क्या करना है, आपको सिर्फ रेंज आपको जरूर याद होनी चाहिए, इसका ज़्यादा रोल है। रेंज क्या है Students, देखिए sine inverse x, cos inverse x, tan inverse x, cosecant inverse x, secant inverse x, cot inverse x. इसकी रेंज कैसे याद रखेंगे डोमेन की, तो क्योंकि हम जब क्वेश्चंस करेंगे उसमें रेंज को उठाएंगे, तो साइन इनवर्स एक्स जो है माइनस नब्बे से प्लस नब्बे है रेंज, जिसको हम प्रिंसिपल वैल्यू बोलते हैं रेंज, क्योंकि प्रिंसिपल वैल्यू है ना ये। ओके, अब साइन का उल्टा कोसिकेंट है तो कोसिकेंट भी माइनस नब्बे से नब्बे लेंगे हम, और साइन कोसिकेंट और टेन इनवर्स एक्स को माइनस नब्बे से नब्बे लेंगे, और Students बाकी में जीरो से पाई ले लें सब में, जीरो से पाई, जीरो से पाई, जीरो से पाई। अब देखिए स्टूडेंट, टेन और कोट को हम ओपन ब्रैकेट में कर देंगे और बाकी सबको क्लोज ब्रैकेट में कर देंगे। लेकिन हमें पता है कोसिकेंट है, कोसिकेंट जीरो पे डिफाइन नहीं आए, नो डिफाइन आता है, कोसिकेंट जीरो में इन्फिनिटी आता है ना, तो जीरो को उल्टा हम नहीं कर सकते। को, कोसिकेंट जीरो की जो वैल्यू है इन्फिनिटी होती है स्टूडेंट, इन्फिनिटी इन्फिनिटी होती है ना कोसिकेंट जीरो, इन्फिनिटी इज नॉट डिफाइन, यानी ये जीरो पे डिफाइन नहीं है, तो ये जीरो को हम छोड़ देंगे। इसी तरह से हमारे पास जो है सीकेंट इनवर्स एक्स है, तो सीकेंट कोस का उल्टा कोस जीरो कितना, कोस नब्बे कितना होता है जीरो, और कोस का उल्टा है सीकेंट, यानी सीकेंट जीरो, यानी जीरो को उल्टा हम नहीं कर सकते, तो सीकेंट इनवर्स एक्स या सीकेंट नब्बे भी हमारे पास क्या होता है इन्फिनिटी होता है, तो ये भी नब्बे पे नॉट डिफाइन है, तो नब्बे को हम छोड़ देंगे। तो यानी ये है हमारे पास रेंज को याद रखने का वे सबकी, यानी तीन की हमारे पास माइनस नब्बे से नब्बे है, ओपन ब्रैकेट किस में रखनी हमने, टेंजेंट में और कोट में। टेंजेंट में हमने ओपन ब्रैकेट रखनी है और कोस में तो क्लोज रखेंगे Students, कोस में बाकी समय टेन और कोट में ओपन ब्रैकेट रखनी है, बाकी सब में क्लोज। तो this is a way how to learn this range. यानी दोबारा बता रहा हूँ, माइनस नब्बे से नब्बे साइन की, टेन की माइनस नब्बे से कोसिकेंट की, कोस की, सीकेंट की और कोट की जीरो से पाई है। टेंजेंट और कोट की जो रेंज है उसको ओपन ब्रैकेट में और छोड़ना किसमें हमने, कोसिकेंट में और सीकेंट में, क्योंकि कोसिकेंट माइनस नब्बे और नब्बे के बीच में जीरो पे नोट डिफाइन है और सीकेंट भी जीरो पाई बाय टू पे नोट डिफाइन है। तो Students आपको ये रेंज जरूर याद होनी चाहिए। और Students आप एक चीज और ध्यान रखेंगे कि साइन इनवर्स एक्स को हम वन अपॉन साइन एक्स नहीं बोल सकते, this is not equal to this, क्योंकि वन अपॉन साइन एक्स होता है हमारे पास कोसिकेंट एक्स, तो इसका उल्टा ये नहीं होता। दूसरा, साइन इनवर्स एक्स को हम ये भी नहीं बोल सकते साइन एक्स सारे का इनवर्स, ये गलत है, इसको हम ऐसा नहीं बोल सकते। तो साइन इनवर्स एक्स हमारे पास साइन एक्स का, साइन इनवर्स एक्स को हम ये बोल सकते हैं arc of sine x, arc of sine x या आर्क साइन एक्स बोल सकते हैं हम, यानी आर्क साइन एक्स बोल सकते हैं हम साइन इनवर्स एक्स को, लेकिन ये नहीं बोल सकते, ये नहीं बोल सकते, ये आपने ध्यान रखना है। तो Students आज के लिए इतना ही, बाकी के जो इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो समझ आई है। अगर आपको समझ आई तो आप इस वीडियो को Like करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा Share करें। Thank you very much.